नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके जीवन में, आपके कुंडली में शुक्र ग्रह मजबूत नहीं है या फिर आपको ऐसा लगता है कि आपके जीवन में आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा नहीं है, तो शुक्रवार का व्रत करके कैसे आप शुक्र ग्रह को मजबूत कर सकते हैं और माँ लक्ष्मी की कृपा पा सकते हैं। दोस्तों, शुक्रवार का व्रत जो है आपको शुरू करना अगर है, अगर आप करना चाहते हैं तो आपको इसकी शुरुआत जो है महीने के शुक्ल पक्ष के प्रथम शुक्रवार से करना चाहिए। जातक को शुक्रवार के 21 या 31 व्रत नियमित रूप से करना चाहिए और इसके लिए जो है शुक्रवार के दिन आपको शुक्रदेव या फिर माँ लक्ष्मी की प्रतिमा या फिर फोटो, तस्वीर और साथ ही शुक्र यंत्र इसकी ज़रूरत पड़ेगी। सफ़ेद रंग के फूल माला की ज़रूरत पड़ेगी, घी का दीपक ज़रूरत पड़ेगा, सफ़ेद चंदन की ज़रूरत पड़ेगी, भोग आपको लगाना पड़ेगा। सभी कुछ हम आपको अच्छे से बताएंगे आगे वीडियो में। दोस्तों, शुक्रवार का व्रत पूजा विधि पहले जान लीजिए। शुक्रवार व्रत करने वाले जो जातक हैं उनको स्नान करके सफ़ेद कपड़े धारण करने चाहिए। उसके बाद उत्तरमुखी या फिर पूर्वमुखी होकर लाल आसन पर बैठकर अपने सामने चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर माँ लक्ष्मी और शुक्रदेव और शुक्र यंत्र की प्रतिमा या फिर चित्र स्थापित करके सफ़ेद फूल की माला, सफ़ेद फूल अर्पित करना चाहिए। उसके बाद सफ़ेद चंदन का तिलक लगाना चाहिए, घी का दीपक जलाना चाहिए, खीर का भोग लगाना चाहिए। इसके बाद भोग लगाने के बाद पहले खीर को जो है आपको सफ़ेद गाय को खिलाना है और उसके बाद ही आपको खुद खाना है। शुक्रवार की व्रत कथा आपको पढ़नी है। पढ़ने के बाद शुक्र ग्रह स्त्रोत का पाठ करना है, लक्ष्मी चालीसा का पाठ करना है और फिर आरती करनी है और ओम द्वांग द्रींग द्रौंग संग शुक्राय नमः का आपको जाप करना है। इस दिन सूर्यास्त होने से पहले शाम को एक समय भोजन आपको करना है। भोजन में नमक ना हो, इस बात का आपको ध्यान देना है। सफ़ेद कपड़ा, चांदी का सिक्का, फल, दूध आदि ब्राह्मण को आपको दान करना है। साथ ही आगे आपको चलिए बताते हैं कि शुक्रवार के व्रत के लाभ क्या होते हैं। तो देखिए, इस व्रत से लक्ष्मी माँ प्रसन्न होती हैं और साथ ही जब शुक्र ग्रह कुंडली में कमज़ोर हो, अच्छा परिणाम ना दे रहा हो, तब अगर आप इस व्रत को करते हैं तो शुक्र देव जो है, शुक्र ग्रह जो है वो मजबूत होते हैं आपकी कुंडली में और आपको अच्छा परिणाम देते हैं। परीक्षा में सफलता, बिजनेस जॉब में लाभ, मनोकामना पूर्ण होती है, धन समृद्धि आता है, विवाह जल्दी होता है, चिंताओं से मुक्ति मिलती है, भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है, हर तरह की समस्याओं का समाधान होता है।